Question No. 1. घड़ी में चावी भरने से कौन सी उर्जा इस्तित होती है? The correct answer C. घड़ी में चावी भरने से इस्तितिच उर्जा इस्तित होती है? Oxygen और Hydrogen Gas के विश्रन की दर का अनुपात क्या है? The correct answer A. Oxygen और Hydrogen Gas के विश्रन का दर 1 रेस्टु 4 है कौन सा परवत महादियूपिय जल विबाजक के रूप में माना जाता है? The correct answer D. जल विबाजक के रूप में रौकी परवत को माना जाता है भारत में हरित क्रांती का जनक किसे कहा जाता है? The correct answer A. भारत का हरित क्रांती का जनक डौक्टर MS. स्वामिनातन जी को कहा जाता है The correct answer B. दिन बंदू सार्वजनिक सबा की स्थापना जोतिबाफ उले ने की थी The correct answer A. प्रवासी भारतिय दिवस नव जन्वरी को मनाया जाता है The correct answer A. प्रौदो का सबसे महत्वपुर्ण अंग पुष्प होता है इस उपकरन द्वारा द्वनी उर्जा को वितु उर्जा में परिवर्तित किया जाता है The correct answer D. ध्वानी उर्जा को वितु उर्जा में माइक्रोफोन द्वारा परिवर्तित किया जाता है चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है The correct answer A. चिकित्सा दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है The correct answer C. अंतर राश्ट्रिय नेल्सन मंडेला दिवस अट्रा जुलाई को मनाया जाता है सविदान के किस अनुछेद में उल्लेख है कि संग के लिए एक संसद होंगी The correct answer A. अनुछेद 79 में उल्लेख है साची के इस्तूप का निर्मान किस ने करवाया था The correct answer D. साची के इस्तूप का निर्मान समराट अशोक ने करवाया था The correct answer A. महाविर स्वामी ने अपना उप्देश पाली भाशा में दिये थे ये last question आपके लिए स्वतंतरता दीवस कब मनाया जाता है इसका आंसर कमेंड में जरूर दे Thank you so much for watching जैहिन दोस्तो